तो भी भैया हमारा सुनने वाला कोई नहीं है। क्या हमारे देश में हाई स्पीड रेल चालू हो पाएगा? चाइना पाकिस्तान को सिर्फ पीछे छोड़ने के लिए किया जा रहा है। अप्रूवल होने के बाद ही हो गई थी। इंडिया की 97% पॉपुलेशन ने एक ना एक बार तो ट्रेन के से सफर किया ही होगा। इसके भी अपने फायदे हैं, आखिर बजट भी कम है और ट्रैवलिंग के मस्ती भी बहुत ज्यादा होता है हर ग्रुप में। लेकिन एक ऐसा दोस्त जरूर होता है जो अपने ट्रिप के स्टार्टिंग में कहता है कि चलो यार फ्लाइट से चलते हैं, और बाकी सारे दोस्त उसका पुरजोर विरोध करते हैं। क्यों? ट्रेन की मस्ती फ्लाइट में कहां? लेकिन कभी सोचा है कि अगर ट्रेन की स्पीड भी फ्लाइट जितनी हो जाए? ट्रेन को प्रीफर करने के अपने ही बहुत सारे रीजन हैं। बहुत सारे देशों में तो ट्रेन से ही ट्रेवल किया जाता है, लेकिन वहां की टेक्नोलॉजी इंडिया की टेक्नोलॉजी से काफी बेटर है। वहां की ट्रेन एक मिनट भी लेट हो जाए तो उसे पूरा का पूरा फीस रिटर्न करना, पूरा का पूरा पेमेंट रिटर्न करना होता है अपने कस्टमर्स को। लेकिन इंडिया की ट्रेन 24 घंटे भी डिले हो जाए, पूरे एक दिन भी डिले हो जाए, तो भी भैया हमारा सुनने वाला कोई नहीं है। इससे एक चीज तो समझ आता है कि इंडिया के बहुत सारे लोगों का यह तो सपना जरूर है कि काश हमारे देश में भी ऐसे ट्रेन होता। तो इंडिया में हाई स्पीड रेल्स के अनाउंसमेंट के बाद जहां आधे लोग के मन में खुशी है, वहीं आधे लोग के मन में डाउट्स भी है। लेकिन आपके मन की सवाल सबका एक ही है कि क्या हमारे देश में हाई स्पीड रेल चालू हो पाएगा? एग्जैक्ट डेट तो बता पाना मुश्किल है, लेकिन आपको बता दें कि हां, हमारे देश में हाई स्पीड रेल चालू हो रहे हैं। तो फिर कब होगा हमारे देश में हाई स्पीड रेल का उद्घाटन? हम सारे ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो आपको बता दें, इसका एग्जीक्यूशंस के लिए जितने लैंड की रिक्वायरमेंट थी उसमें से लगभग 89% लैंड एक्वायर हो चुका है। 27 में से 13 कॉन्ट्रैक्ट भी दिए जा चुके हैं। 1396 हेक्टेयर में से 1248 अब हमारे पास है। साथ ही जापान की हेल्प से यह प्रोजेक्ट मुमकिन भी किया जा रहा है। लेकिन इन सब के बावजूद भी ये जितना पास दिख रहा है उतना ही ये दूर भी है। आगे बात करते हैं, इसकी शुरुआत 2015 में financial and technical assistant approval होने के बाद ही हो गई थी। साथ ही इसके सारे काम दिसंबर 2020 में शुरू भी हो चुके हैं। गुजरात और दादरा नगर हवेली के 320 किलोमीटर में अलग अलग फेसेस में काम चालू हो चुका है। प्रोजेक्ट में डिलेज के मेन कारण है महाराष्ट्र में लैंड एक्वायर करना और साथ ही पिछले 2 सालों का पाप कोविड-19, जिसे हम आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन एक सवाल अभी भी बनता है, मुंबई अहमदाबाद रूट ही क्यों चुना गया?
क्या इसके पीछे का कारण हमारे प्राइम मिनिस्टर का गुजरात होम स्टेट होना? तो इसका काफी सारे रीजंस हैं। सबसे पहला, जैसा कि हम सब जानते हैं कि मेन एम है golden quadrilateral bullet train project acquire करना, जिसमें दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को शामिल करना है। जिसका कि आप जानते हैं दिल्ली से मुंबई का डिस्टेंस 1300 किलोमीटर है। अब इसे छोटे छोटे फेसेस में खत्म किया जाएगा, लेकिन अगर हम एक फेज खत्म होने के बाद दूसरे फेज का वेट करें चालू करने के लिए, तो फिर तो भैया बहुत बड़ी मूर्खता हो जाएगी। क्यों? क्योंकि महंगाई के बढ़ते होने के कारण प्रोजेक्ट कॉस्ट भी बढ़ता जाएगा, जिससे कि हो सकता है आने वाले समय पे प्रोजेक्ट फेल हो जाए। लेकिन समझदारी यही है कि भैया मुंबई से अहमदाबाद रूट को चालू किया जाए, यहां से फंड जनरेट होंगे और एक्सटर्नल इन्वेस्टमेंट भी होगा, जिससे कि हम और फेसेस में काम चालू करते रहेंगे। सेम ऐसे ही हमको अपने करियर में भी समझना चाहिए यार, दुनिया को देख के हमें अपने करियर भी सेट करना चाहिए कि हम ये ना सोचे कि हम पहले पूरा सीख जाएंगे तब जाके करियर स्टार्ट करेंगे। नहीं, पहले थोड़ा सा सीखते हैं करियर स्टार्ट करने के लिए, फिर उस करियर से जो सैलरी आती है उस सैलरी को और इन्वेस्ट करते हैं अपने करियर को और इन्हेंस करने के लिए। ये ऐसा कभी नहीं हो सकता कि जो एक बार बना है वही जीवन भर चलते रहेगा। आपने 12वीं तक की पढ़ाई की है कि आप इंजीनियरिंग कर पाए, इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है कि अब आप अच्छा प्रोफेशनल बन पाए, तो अब आपको इंजीनियरिंग करने के बाद प्रोफेशनलिज्म वर्क सीखने के लिए बार बार और चीजें सीखनी पड़ेगी। यदि आप सीखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, we will support you कि आप किस तरीके से अपने करियर को और आगे बढ़ा सकते हैं। वापस आते हैं हमारे कंटेंट पे। दूसरा सवाल यह है कि मुंबई से अहमदाबाद ही क्यों, दिल्ली से अहमदाबाद क्यों नहीं? क्यों दिल्ली से अहमदाबाद भी हो सकता था पहला फेज छोटा सा। तो अगर आप इस रूट को ध्यान से देखेंगे तो मुंबई से अहमदाबाद के बीच बहुत ट्रैफिक है, साथ ही इस रूट में बहुत सारे इंडस्ट्रियल सिटीज भी आती हैं, जिससे कि बड़ौदा, सूरत, वापी, इससे सारे इंडस्ट्रियल सेक्टर के एक रूट से कनेक्ट हो जाएगा। और अब इस रूट में ट्रेन बनने से यह भी फायदा होगा कि लोगों को जो इसका फेयर था वो भी कम हो जाएगा, साथ ही साथ टाइम और कॉस्ट दोनों इकोनॉमिकल हो जाएंगे। अब इसमें एक और सवाल आता है कि जब इसकी फ्लाइट टिकट इतनी सस्ती है तो फिर ट्रेन क्यों बना रहे हो? तो आपको बता दें कि फ्लाइट से आप अहमदाबाद से मुंबई तो पहुंच जाओगे, लेकिन बीच के सिटी सूरत, वडोदरा, बड़ौदा, वापी आप वहां तो लैंड नहीं कर सकते पैराशूट से। इसलिए ट्रेन ही सबसे मेन रूट होता है इन सारे इंडस्ट्रीज चैनल को एक साथ कनेक्ट करने के लिए। तो इनके लिए ट्रेन काफी अच्छी होगी और इसका समय भी बचेगा और इंडिया का बिजनेस सेक्टर काफी ग्रो होगा। मैंने कुछ वीडियो पहले बनाए हैं कि इंडिया से दुबई जाने के लिए भी ट्रेन बन रहा है। भैया फ्लाइट से तो जाते ही हो, कुछ लोग रोड से भी जाते हैं। इंडिया से दुबई ट्रेन रूट डेवलप हो रहा है 2000 किलोमीटर का। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, ऊपर ये आई बटन पे भी कनेक्ट मैं आपको दे दे रहा हूं, जिससे कि आपको अच्छे जानकारी मिल सके। और यदि आप ट्रेनिंग ज्वाइन करना चाहते हैं उसके लिए भी मैंने ऊपर आई बटन पे एक ट्रेनिंग का डिटेल कि किस किस तरीके से हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं वो आई बटन में मैंने डिटेल दिया हुआ है। हम सिविल इंजीनियर, हम सिविल इंजीनियर को सिखाते हैं कि कैसे इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ना है। चलिए वापस आते हैं हमारे टॉपिक पे।
और दूसरा रीजन है एयरपोर्ट शहर से काफी दूर होता है, जिससे कि ट्रैवलिंग जितने टाइम लगता है एयरपोर्ट पहुंचने के लिए, आप रेलवे स्टेशन बहुत आसानी से पहुंच जाते हैं। एयरपोर्ट में करीब करीब 1.5 से 2 घंटा पहले पहुंचना होता है, तो वो भी आपका टाइम सेव होता है। और जब हाई स्पीड बुलेट ट्रेन चलेंगे तो ये इतने ही समय पे आप अपना डेस्टिनेशन में पहुंच चुके होंगे। आपको एक और चीज बता दूं कि ये जो टेक्नोलॉजी है वो शिंकानसेन से ही चूज किया गया। हमारे देश में इतनी सारी टेक्नोलॉजी है, लेकिन शिंकानसेन ही क्यों चूज किया गया? आप में से शायद बहुत कम लोग जानते हैं कि 1964 में जब शिंकानसेन टेक्नोलॉजी जापान में आई थी, तब से लेके आज तक इसमें कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ है। सिर्फ यही नहीं, इंडिया की ट्रेन कितनी लेट होती हैं ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। तो आपको बता दें, अगर शिंकानसेन 1 मिनट भी लेट हो जाए ना, तो उसके लोको पायलट को जवाब देना पड़ता है, साथ ही पैसेंजर्स को पैसा रिटर्न करना पड़ता है। अब सोचिए अगर ऐसा ही इंडिया में हो जाए, इंडिया इतना आगे बढ़ जाएगा जितना हम अपने सपनों में भी नहीं सोचे हैं। और इसको आगे पॉलिटिक्स की नजर से अपन और अच्छे से बात कर लेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं भैया इंजीनियर है, इंजीनियर पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये प्रोजेक्ट डिले क्यों हो रहा है। तो सबसे बड़ा रीजन है डिले का लैंड एक्विजिशन। बहुत सारी ग्राम सभा ने इसके पीछे तो काफिला ही चालू कर दिया था कि भैया हमको ये ट्रेन नहीं चाहिए, हम अपनी जमीन नहीं देंगे। इसके बावजूद भी हमने अपना 89% लैंड एक्वायर कर लिया है, लेकिन उसमें से सिर्फ 39% ही फिजिकल कंडीशंस में है जहां हम तुरंत प्रोजेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं। फिजिकल कंडीशन का मतलब ऐसा लैंड जहां पे हमको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, वहां पे हम डायरेक्ट अपने कंस्ट्रक्शन को स्टार्ट कर सकते हैं प्रोजेक्ट का। और उसमें कोविड ने सिचुएशन और बिगाड़ दी, लेकिन अब गवर्नमेंट के सारे जो रिलेटेड ऑफिसर्स हैं वो जी जान लगा के इसके पीछे पड़ गए हैं। उम्मीद करते हैं 2026 तक ये प्रोजेक्ट खत्म हो जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं ये प्रोजेक्ट आया कैसे भैया, कौन लाया, किसके दिमाग की बत्ती जली सबसे पहले। तो बता दूं 2009 से 2010 के रेल बजट में 6 रेल कॉरिडोर को प्रपोजल सामने आया था, जिसमें से एक मुंबई अहमदाबाद भी था। इसका ओरिजिनल प्लान था पुणे से अहमदाबाद, जो कि मुंबई से गुजरता हुआ जाएगा। इसमें 32 स्टॉपेज होंगे और रेलवे मिनिस्टर ने तो इससे बेंगलुरु तक एक्सटेंड करने का प्रपोजल भी रखा था। लेकिन 14 फरवरी 2013 को न्यू दिल्ली में एक एग्रीमेंट साइन हुआ मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे और SNCF के बीच, जो कि फ्रांस की नेशनल रेलवे के बीच हुआ। फ्रांस से हमारा प्लान टेक्निकल सपोर्ट लेने का है। मार्च 2013 में पुणे मुंबई का सेक्शन हटा दिया गया था। इसके दो बड़े रीजन थे। पहला, मुंबई पुणे के बीच बहुत बड़ा घाट का होना, इसके कारण बजट बहुत ज्यादा बढ़ जा रहा था। और दूसरा, एक वेस्टर्न कॉरिडोर प्रोजेक्ट में तो इसमें मुंबई का काफी कम एरिया कवर हो रहा था, जिसके कारण महाराष्ट्र से पुणे हटा दिया गया। सितंबर 2013 में जापान और इंडिया में न्यू दिल्ली एग्रीमेंट साइन हुआ, जिसमें डिसीजन किया गया कि स्टडी का कॉस्ट दोनों नेशन 50-50% बियर करेंगे, मतलब जापान 50% उसका एनालिसिस करने के लिए और इंडिया 50% बियर करेगा। Japan international corporation agency JICA and SNCF ने स्टडी के साथ में कैरी की, जिसमें दिशा ने ट्रैफिक अलाइनमेंट टेक्नोलॉजी एक्सपेक्ट में ध्यान दिया और SNFC ने बिजनेस प्रोजेक्शन पे। इस पूरे स्टडी में अलाइनमेंट सर्वे से रिलेटेड बहुत सारे एस्पेक्ट ऐसे थे जिसमें जैसे कि land acquisition, environmental challenges, buildings of tunnels and bridges. इन्होंने फाइनेंशियल मॉडल बनाया, fair and non fare box का रिवेन्यू बनाया। देखते हैं कैसे। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी प्लानिंग पे। जनवरी 2014 से जीसा ऑफिशियल मुंबई आए थे ताकि वो आगे की डिस्कशन को कंटिन्यू कर सके। ब्रिज, वायडक्ट और टनल्स के डिजाइन दिल्ली, मुंबई और जापान के इंजीनियर्स मिलकर बना रहे हैं। 508 किलोमीटर की लेंथ में, जो 508 किलोमीटर का लेंथ है उसमें से 460.3 किलोमीटर वायडक्ट, जो कि 90.6% टोटल रूट लेंथ का होगा, जिसमें हम वायडक्ट बनाएंगे। बाकी के 25.87 किलोमीटर टनल होगा। टनल के बारे में आपको जानकारी चाहिए, टनल कैसे काम करता है उसका भी वीडियो मैंने पहले बनाया हुआ है, ऊपर आई बटन में दे रहा हूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक डाल दूंगा। और जो टनल बन रहा है वो 5.8% कवर करेगा पूरे प्रोजेक्ट का। और 12.9 kilometre cut and fill tunnel है। ये टनल क्या होता है, कट एंड फील टनल, ये भी मैंने उस टनल के वीडियो में बताया हुआ है, आप जाके उसको देख सकते हैं, जो कि 2.5% का होगा। 9.22 किलोमीटर के ब्रिज होंगे, जो कि पूरे प्रोजेक्ट का 1.8% होगा। एक 21 किलोमीटर का टनल थाने और विराट को कनेक्ट करेगा, जिसमें से 7 किलोमीटर अंडर सीज होगा, ताकि वहां की हैवी वेजिटेशंस वाले इन्वायरमेंटल को कोई नुकसान ना हो। इंडियन रेलवे ने दो टाइप के सर्विस ऑपरेट करने का फैसला लिया है। एक रैपिड ट्रेन जो सिर्फ सूरत और वडोदरा में रुकेगी, और एक स्लो सर्विस जो सारे स्टॉपेज पे रुकेगी। जैसे कि जो बोलते हैं ना अपन राजधानी एक्सप्रेस जो बड़े बड़े स्टेशन में रुकती है, और लोकल ट्रेन जो छोटे छोटे स्टेशन में भी रुकती है, उस तरीके की दो सर्विस होगा। इन टोटल 17 सर्विस होंगी, जिसमें से 35 एक साइड से होंगी, एक साइड से 35 सर्विसेज चलेंगी, दूसरे साइड से 35 सर्विसेज चलेंगी। पीक आवर्स में एक बार में 3 चलेगा और बाकी कॉमन टाइम में एक बार में 2 सर्विसेज ही अपने रूट्स पे ऑपरेट होती रहेंगी। 24 red E5 Shinkansen rolling stocks, जो ट्रेन देखते हो ना, चाहे वो मालगाड़ी हो, चाहे पैसेंजर गाड़ी हो, चाहे आप डीजल ट्रेन हो, वो सारे के सारे रोलिंग स्टॉक्स कहा जाता है। इसको रेल टर्म्स में यूज करते हैं। एक बार बता दूं, जापान की ट्रेन 35 डिग्री सेल्सियस तक ही टेम्परेचर झेल सकती है, क्योंकि जापान में उतना मैक्सिमम टेम्परेचर होता है, लेकिन इंडिया में तो टेम्परेचर भी 50-50 डिग्री तक भी पहुंच जाता है। तो उसके लिए special cooling system and air conditioner भी लगाए जाएंगे हमारे ट्रेन के अंदर। साथ ही फाइन मेश डस्ट फिल्टर भी लगाए जाएंगे, क्योंकि जापान पे वो जो कंस्ट्रक्शन है वहां के एरिया नम होने के कारण वहां धूल कम है, लेकिन हमारे यहाँ नमी के साथ साथ हीट भी बहुत ज़्यादा जनरेट होता है, जिसके कारण जो मिट्टी होता है वो धूल के पार्टिकल्स में बदल जाते हैं। तो हर एक पैसेंजर्स की ट्रेन की कैपेसिटी 1300 से 1500 पैसेंजर्स की होगी, जिसमें पेशेंट्स, फीडिंग मदर्स के लिए अलग से कोचेस होंगे। अभी तक आपने सुना होगा महिला बोगी अलग होता है और कॉमन बोगी अलग होता है, लेकिन अब पेशेंट्स के लिए अलग बोगी होगा और मदर्स फीडिंग के लिए भी अलग से कोचेस बनाए जाएंगे, और होगा मिरर्स एंड बैगिंग हैंक्स के साथ होंगे, जो हम कॉमन देखते आ रहे हैं। Signalling equipment and power system Japan से इंपोर्ट होंगे। लोन एग्रीमेंट के टर्म्स के कुछ ऐसे कंडीशंस हैं कि 80% जापान बियर करेगा ओवरऑल कंस्ट्रक्शन का और 20% इंडिया बियर करेगी, जिसको कि हमको बहुत आसानी से रीपेमेंट करना है। NHSRCL ने 110 करोड़ यूनिट्स का एस्टिमेशन लगाया है, जो 2033 में नए सर्विस के ऐड होने से और बढ़ जाएगा। NHSRCL ने 19,540 स्क्वायर फीट जमीन गोदरेज और 2200 मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और विक्रोली से मई 2018 में ली थी। Sabarmati and Thane station, high speed rail training institute in Vadodara and Sabarmati HSR complex में सोलर प्लांट से सोलर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, जो कि इस ट्रेन सिस्टम को सप्लाई की जाएगी। इसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी NHSRCL को दे दी गई है। इनका कहना है इसका end to end fare approx 3000 रुपए होगा, मतलब अहमदाबाद टू मुंबई 3000 रुपए में आप पहुंच जाओगे। कोचेस की कुछ सीटें हटा दी गई थी जिससे कि बैगेज वैगेज रखने के लिए काम आ जाए। चेक इन बैगेज के लिए एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। आप इंडियंस को तो जानते हो, वो जाते एक दिन के लिए हैं लेकिन महीने भर का राशन लेके जाते हैं, महीने भर का सामान लेके जाते हैं, तो उन सब चीज़ों के लिए भी आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। हाई स्पीड ट्रेन है तो भाई थोड़ा सा तो आपको पैसा बियर करना पड़ेगा। समय बचेगा तो समय इक्वल टू मनी। इस पूरे कॉरिडोर में 3 डिपोट होंगे, साबरमती, सूरत और थाने। साबरमती डिपोट 18 हेक्टेयर्स में है, इसमें ऑपरेशनल कंट्रोल सेंट्रल भी होगा और सेकंड थाने का होगा जो 60 हेक्टेयर्स की स्पेस में बनाया जा रहा है। थाने और साबरमती दोनों में से washing plants, inspections bags and sets, workshop and stabling lines होगी रेगुलर मेंटेनेंस के लिए। सूरत डिपोट सबसे छोटा होगा 44 हेक्टेयर का और इसमें बेसिक मेंटेनेंस के लिए सिर्फ बनाया गया है। हर डिपोट में वाटर हार्वेस्टिंग, रिसाइकलिंग एंड इस तरीके के और भी फैसिलिटीज अवेलेबल होंगी, क्योंकि भैया अब हम ग्रीन हाउस इफेक्ट्स की ओर पहुंच रहे हैं। ग्रीन हाउस बिल्डिंग्स का मतलब कि हम उतने ही एनर्जी कंज्यूम करें जितना हम क्रिएट कर रहे हैं, और जितना हम क्रिएट कर रहे हैं का मतलब हमारे बिल्डिंग से जितना एनर्जी क्रिएट हो रहा है। टोटल इसमें 12 स्टेशन होंगे जो मुंबई, थाने, विरार, बायसोर, वापी, बिलमोरा, सूरत, भुज, वडोदरा, आनंद नगर, नादिया, अहमदाबाद एंड साबरमती होंगे। ये या तो एग्जिस्टिंग स्टेशन के साइड्स में या ऊपर होंगे ताकि ये इंडियन रेलवेज के ट्रांसपोर्ट्स में हेल्प करेंगे, लेकिन इसका कोई कॉस्ट अभी तक डिसाइड नहीं किया गया है या ना इससे कोई कॉस्ट आगे बढ़ेगा। हमने ये भी देख लिया है कि संकन ही क्यों, लेकिन जापान और इंडिया के रिलेशंस कैसे हैं, जो जापान 81% लोन देने के लिए तैयार हो गया है। अगर हम इंटरनेशनल रिलेशन की बात करें तो जापान इंडिया का one of the most trusted friend है और इसमें से चाइना के साथ डिफरेंस के कारण भी बढ़ चढ़ के ये साथ दे रहा है। जापान साउथ कोरिया और यूएस चाइना और नॉर्थ कोरिया के स्पेसिफिक में बढ़ने से परेशान है। अगर कभी जापान को डिप्लोमेटिक सपोर्ट चाहिए होगा तो ये इंडिया ही हेल्प करने के लिए, क्योंकि भैया इंडिया सुपर पावर होने जा रहा है। और यदि इसमें इंडिया को भी जरूरत पड़ी तो भैया जापान पीछे नहीं हटेगा। ये एक सिंबॉलिक प्रोजेक्ट है इंडिया और जापान के ट्रस्ट और बिजनेस को बढ़ाने का। दोनों देश अपना 100% दे रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुली जल्दी से कंप्लीट हो जाए। आपको क्या लगता है ये बिजनेस रिलेशन क्या चाइना पाकिस्तान को और सिर्फ पीछे छोड़ने के लिए किया जा रहा है, या फिर इसका कुछ हमारे इंडिया में भी स्पेशली इकोनॉमिकल और सबसे मेन चीज लोगों के रोजगार को और बढ़ावा देगा?
उम्मीद करता हूं हमारा प्रयास आपको पसंद आ रहा होगा। यदि आपने आज तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि इस तरह के और कंटेंट आपको मिल जाए। ऊपर आई बटन का जो डिटेलिंग है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, और कमेंट करके हमारा उत्साह तो जरूर बढ़ाइए। Thank you so much.